आज के इस क्लास में हम लोग UP पुलिस कॉन्स्टेबल की जो नई वैकेंसी आई हुई है, जिसका कि एग्ज़ाम जल्दी होने की संभावना है, उसके लिए हम लोग हिंदी प्लस जीके का जीके का जो है प्रैक्टिस करने वाले हैं, practice set लगाने वाले हैं, क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम के लिए लास्ट टाइम पे जो है ना वो आपको प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी होता है। उससे आपको टाइम मैनेजमेंट, क्वेश्चन रिकॉल हो गई या और क्वेश्चन सेट में क्या, practice set में क्या होता है ना कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, तो उससे आप अपने आप को जज कर सकते हैं कि हमारी तैयारी कैसी है। या अगर जैसे जीके और हिंदी में तो ये है कि आप practice set से भी अपनी तैयारी कर सकते हैं, अगर थोड़ी बहुत थ्योरी पहले से पढ़ रखे हैं तो। इसलिए ज़रूरी है कि आप लोग हमारे साथ साथ practice set लगाते रहिए। ये सेट थ्री है, practice set पेपर थ्री है ये, और इससे पहले दो सेट करवा चुके हैं, तो अगर आप कर लिए हैं तो अच्छी बात है, अन्यथा कोशिश कीजिएगा कि इसके बाद उसको भी कर लेने का, क्योंकि उसमें भी आ, कई सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन डले हुए थे उसमें भी। तो चलिए आज का स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि जिन स्वरों का उच्चारण करते समय प्राय मुख प्राय मुख जो है वो बंद सा रहता है कहलाते हैं। तो उच्चारण वक्त जिसमें मुंह बंद रहता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको संवृत कहा जाता है, संवृत स्वर कहते हैं। जैसे आप हर्षही दीर्घही हर्षहु दुर्गौरी का उच्चारण कीजिएगा ना तो उसमें मुंह बंद रहती है, तो उसी को संवृत कहते हैं। और जिसमें मतलब मुंह बंद रहती है लेकिन हल्की सी खुली भी, हल्की खुली रहती है, उसको अर्ध संवृत स्वर कहते हैं। और विवृत क्या होता है कि जिसमें मुंह जिसमें विवृत में क्या होता है कि जिसमें मुंह खुला हुआ रहता है ना उसको विवृत स्वर कहते हैं। जैसे कि आ का उच्चारण कीजिएगा तो उसमें पूरी तरीके से मुंह खुला रहता है, उसको विवृत स्वर कहेंगे। और जिसमें खुला रहेगा लेकिन आधा ही खुलेगा तो उसको अर्ध संवि अर्ध विवृत स्वर कहेंगे। तो जिसमें बंद रहेगा उसको क्या कहेंगे, संवृत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कि जिसमें बंद रहता है उसको संवृत कहते हैं, और जिसमें बंद तो रहता है लेकिन हल्का खुला रहता है तो उसको अर्ध संवृत। अगला क्वेश्चन है कि नाद के आधार पर व्यंजन के दो वर्ग कौन से हैं। नाद के आधार पर जानते होंगे कि नाद यानी तंत्रिका यानी कंपन के आधार पर जो होता है ना, आ, किसी व्यंजन में ज़्यादा कंपन हो रही है, किसी में कम हो रही है, तो उसके आधार पे जो है ना इसको नाद के आधार पे या तंत्रिका के आधार पे कई बार पूछता है या घोषत्व के आधार पे पूछता है। तो दो प्रकार की जो होती है ना उसमें घोष और सघोष होती है, दो प्रकार की वर्ग होती है, सघोष और अघोष और सघोष। अघोष क्या होता है कि जिसमें कि मतलब कंपन नहीं होता है ना, जिसके उच्चारण में कंपन नहीं होता उसको अघोष कहते हैं। इसमें अक्सर जो है ना आपका प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा आता है, इसमें पहला और दूसरा इसमें आता है। सघोष क्या होता है, सघोष क्या होता है जिसमें कि उच्चारण करते वक्त कंपन होता है उसको सघोष या घोष वर्ण कहते हैं, स्वर वाले वर्ण कहते हैं, जिसमें कि आपका तीसरा चौथा पांचवा वर्ग वाला जो है आता है। तो ये सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विसर्ग संधि का उदाहरण है। तो जब आ, सबको विग्रह कीजिएगा ना, भूषण हो गया, प्रतिष्ठा, उद्यधार और पयोद, तो आ, भूषण का तो भूष से जो अन्न होगा जो कि व्यंजन संधि है। उसके बाद प्रति जो आस्था होता है प्रतिष्ठा का, प्रति जो आस्था जो कि व्यंजन संधि है। उसके बाद जाके पट, उसके बाद जाके पदो पयोद, पयोद को जो है ना इसका जो संधि विच्छेद होगा वो हो जाएगा आपका प्राया पयाजोद। एक मिनट मैं लिख के बताता हूँ। पयाजोद आप ये होता है पयोद का संधि विच्छेद। तो इसमें विसर्ग आ रही है तो इसलिए यानी ये विसर्ग संधि है, तो इस यही इसलिए ये सही जवाब हो जाएगा इसका पयोद जो है ये विसर्ग संधि है। बाकी उद्योग धार भी देखिएगा तो ये किससे बना हो, तो उत जोर हार से बना हुआ है, तो ये भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पयोद। बाकी सब देखिएगा तो व्यंजन संधि है। अगला क्वेश्चन है कि सु उपसर्ग रहित शब्द है। सु उपसर्ग रहित यानी जिसमें सुवर्ग नहीं है, सु उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। तो जैसे सुआगत में, स्वागत में भी देखिएगा ना सु जोर आगत होता है, तो ये इसमें भी सु उपसर्ग लगता है। सुदूर, सुदूर में भी अलग से ही दिख रहा है कि सु उपसर्ग लगा हुआ है। सुकर्म, सुकर्म में भी उपसर्ग, सु उपसर्ग लगा हुआ है, लेकिन सरस में जो है ना स उपसर्ग लगा हुआ है, तो इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा सरस। रहित यानी उस चीज़ से रहित, मतलब जिसमें सु और नहीं है, सु उपसर्ग नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत में से कौन सा संस्कृत उपसर्ग का उदाहरण नहीं है। आप लोग जानते होंगे कि संस्कृत में टोटल कितने उपसर्ग हैं, तो बाईस उपसर्ग हैं। तो इसमें यही पूछ रहा है कि उस बाईस संस्कृत उपसर्ग में कौन नहीं है। तो अद्य जो होता है ना ये संस्कृत का उपसर्ग नहीं है, बल्कि ये हिंदी का है, तद्भव उपसर्ग है ये एक तरह से। बाकी ये तीनों संस्कृत उपसर्ग है, तो सही जवाब हो जाएगा अद्य। अगला क्वेश्चन है कि हार शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाए कि उसका अर्थ छोड़ना बन जाए। हार में ऐसा कौन सा उपसर्ग लगाए जिससे कि उसका अर्थ जो है वो छोड़ना बन जाए। तो हार में जब आप परिहार लगाइएगा, परि उपसर्ग लगाइएगा तो ये परिहार बन जाएगा। परिहार का मतलब होता है छोड़ना, तो ये सही जवाब हो जाएगा। परि उपसर्ग लगाने के बाद परिहार बन हो जाएगा, जिसका अर्थ होता है छोड़ना। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्यय के कितने भेद होते हैं। तो आप लोग जानते हैं कि प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन प्रत्यय? तो कृत्य प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। तद्धित प्रत्यय और कृत प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, तो सही जवाब हो जाएगा दो। अगला क्वेश्चन कि वो शब्दांश जो किसी क्रिया की धातु के अंत में जुड़कर अर्थ परिवर्तन कर देते हैं वे कहलाते हैं। तो जो शब्दांश के लास्ट में जुड़ता है उसको क्या कहते हैं? उसको प्रत्यय कहा जाता है, और जो पहले जुड़ते हैं उनको उपसर्ग कहते हैं। तो इसमें बोल रहा है कि जो अंत में जुड़ के अर्थ परिवर्तन कर दे उसको प्रत्यय कहेंगे हम लोग, और पहले वाले को उपसर्ग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि आदित्य में प्रयुक्त प्रत्यय, यानी पूछा जा रहा है कि आदित्य में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। तो आदित्य में कौन सी प्रत्यय है? तो आदित्य का यह प्रत्यय लग के जो है ना अदिति में एक मिनट, इसमें थोड़ी सी लिखने में दिक्कत होती है। आदित्य में जब यह प्रत्यय लगती है ना तो आदित्य हो जाती है, यह प्रत्यय सॉरी यह प्रत्यय लगती है ना तो आदित्य बनती है, तो सही जवाब हो जाएगा या। अगला क्वेश्चन है कि शिखर चुंबी में समास होगा। शिखर चुंबी, शिखर चुंबी यानी शिखर को चूमने वाला। शिखर चुंबी का जब अर्थ निकलेगा शिखर को चूमने वाला, तो इसमें को शब्द आ रहा है, शिखर को चूमने वाला, तो को आ रहा है, तो को क्या होता है, कर्ता ने कर्म को, तो इसमें कर्म तत्पुरुष लग जाएगा, तो सही जवाब हो जाएगा कौन सा समास है, तो कर्म तत्पुरुष समास है। आप लोग इसी तरह उसका खंडन करके उसमें जो चिन्ह होती है, जैसे इसमें शिखर को चूमने वाला को हो गया, उसी तरह आप एक दो एग्जाम्पल, जैसे आप जेब कतरा हो गया, जेब को कतरने वाला, वन गमन, वन को गमन करने, गमन, वन को गमन यानी वन में घूमने वाला जो होता है। अगला क्वेश्चन है कि किस समास में विशेषण विशेष्य अथवा उपमेय उपमान का संबंध होता है। तो विशेषण विशेष्य अथवा, एक मिनट, विशेषण विशेषण विशेष्य अथवा उपमेय उपमान का संबंध होता है, तो उस समास को क्या कहा जाता है, तो उसको हम लोग कर्मधारय समास कहते हैं। तो सही जवाब हो जाएगा कर्मधारय समास में जो है विशेषण विशेष्य अथवा उपमेय उपमान का संबंध होता है। अगला क्वेश्चन है कि हस्तलिखित का समास विग्रह। तो हस्तलिखित का समास विग्रह क्या होगा, हाथ से लिखित, जो हाथ से लिखित होता है ना उसी को हस्तलिखित कहते हैं। तो हाथ से लिखित, ये सही जवाब हो जाएगा इसका आ, समास विग्रह हाथ से लिखित। अगला क्वेश्चन है कि किस विकल्प में सभी शब्द क्रिया से बनी भाव भाववाचक संज्ञा है, यानी भाववाचक संज्ञा है। तो भाववाचक संज्ञा पूछा पूछी जा रही है, तो भाववाचक संज्ञा जो है ना कौन कौन हो जाएगा, लिखाई, पढ़ाई और जो है ना लिखाई, लिखावट, ये दोनों जो है ये आपका भाववाचक संज्ञा है। और भाववाचक संज्ञा तो सब है, लेकिन बोल रहा है क्रिया से बनी है, तो पढ़ पढ़ में जब आ, आई लगाई गई होगी तो पढ़ाई बन गई, और लिखना में जब आवट आया होगा तो लिखावट बन गया। तो ये जो है ना कर्म क्रिया से बनी भाववाचक संज्ञा है, तो सही जवाब हो जाएगा पढ़ाई और लिखावट, क्योंकि ये क्रिया है पढ़ना और लिखना, उसमें आई और आवट प्रत्यय लग के वो भाववाचक संज्ञा बन गया। अगला क्वेश्चन है कि किस विकल्प के सभी शब्द विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा है, यानी विशेषण ऊपर पूछ रहा था कर्म से, और नीचे पूछ रहा है विशेषण, विशेषण यानी विशेषता बताना। तो महत्व, सौंदर्य, प्राथमिकता, ये जो है ना आई थिंक यही ऑप्शन हो जाएगी, क्योंकि ये तीनों जो है ना विशेषण ही है, किसी महत्व और सौंदर्य प्राथमिकता ये विशेषण से बनी ही भाववाचक है, तो सही जवाब यही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वे सर्वनाम है, तो वे सर्वनाम कौन से सर्वनाम होते हैं, तो ये आपका अन्य पुरुष, अन्य पुरुष पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाते हैं। जानते हैं कि तीन प्रकार का पुरुष होता है, एक उत्तम पुरुष, और दूसरा मध्यम पुरुष और तीसरा अन्य पुरुष। तो आ, उत्तम पुरुष में जैसे मतलब बोलने वाला का बोध हो, जैसे मैं, मुझे, ये सब जो है ना उत्तम पुरुष का है। उसके बाद जाके मध्यम पुरुष में आता है तुम, आप, तुझे, ये सब जो है ना वो आपका मध्यम पुरुष में आता है। उसके अलावा जो होता है वो अन्य पुरुष में आते हैं, तो वे जो है वो उसके अलावा आता है तो अन्य पुरुष में हो जाएगा। अगला है कि मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है। अच्छा हाँ, ये पूछा गया कि मुझे, तो मुझे जो वो उत्तम पुरुष में आता है, सही जवाब हो जाएगा उत्तम। अगला क्वेश्चन है, चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा है? तो चारित्रिक विशेषण का जो मूल शब्द होगा वो चरित्र होगा। चरित्र में ही जब एक प्रत्यय लगाया तो चारित्रिक बना होगा, तो इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा चरित्र। चरित्र में एक प्रत्यय लग के बनाया गया इसको चारित्रिक। अगला क्वेश्चन इधर देखते हैं। हम्म निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? गुणवाचक, तो गुणवाचक पूछा जा रहा है, तो उचित जो है ना एक तरह से गुणवाचक ही, गुण ही बता रहा है, तो ये सही आंसर हो जाएगा उचित। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? संज्ञा से नहीं बना है, तो सुंदर, तो ये आपका सुंदर आई थिंक जो है ना इसमें वो विशेषण से बना हुआ है, अब विशेषण संज्ञा से नहीं बना है, तो ये सुंदर जो है ना ये नहीं है, बाकी सब देखिएगा तो वो कहीं ना कहीं संज्ञा ही है, तो ये सही जवाब हो जाएगा इसका, क्योंकि विशेषण का विशेषण संज्ञा है, क्योंकि विशेषता बताने वाली है, भाववाचक विशेषण हो जाएगा ये। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष्य का प्रयोग किया गया है? उत्तमावस्था, उत्तमावस्था क्या होता है? तो उत्तमावस्था मतलब उत्तमावस्था ऐसी अवस्था कहते हैं, मतलब उत्तमावस्था उसमें जिसमें कंपेयर करके श्रेष्ठ दिखाने का कोशिश किया गया हो। जैसे इसमें जो है ना आ, कौन से शब्द में हम लोग, हाँ, तो जिसमें मतलब जैसे सबसे अच्छा, बहुत अच्छा, तो ये सब तरह का जो होता है ना, बहुत, सबसे अच्छा, तो ये सब जो है ना एक मतलब एक तरह से दूसरे से बेटर मतलब बेटर दिखाने का कोशिश किया जाता है, तो वो वर्ड में उत्तमावस्था गुणवाचक होता है। तो जैसे परमानंद कक्षा में सबसे होशियार अच्छा है छात्र है, तो होशियार तो है लेकिन सबसे होशियार है, यानी उत्तमावस्था आ गया कि परमानंद जो है ना कक्षा में सबसे होशियार सबसे होशियार छात्र है, तो यही सही जवाब हो जाएगा कि इसमें गुण तो बचा बता रहा है कि ये होशियार है, उत्तमावस्था यानी सबसे होशियार है, तो इसलिए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न निम्नलिखित निम्नांकित शब्दों पर ध्यान दीजिए। खाना, टहलना, छींकना, तोड़ना, इसमें अकर्मक क्रिया है, तो अकर्मक क्रिया इसमें पूछा जा रहा है, तो अकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया क्या होती है? जब आप किसी भी सेंटेंस में जो है ना क्या और किसको लगा के प्रश्न पूछते हैं ना, तो जब उधर से जवाब उत्तर नहीं आता है तो उसको अकर्मक क्रिया कहते हैं। तो ये आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा आपका। जैसे उड़ना का, उड़ना एक अकर्मक क्रिया हुआ, आ, उसी का सकर्मक क्रिया क्या हो जाएगा? उड़ाना। उठना एक अकर्मक क्रिया है, उसका सकर्मक हो जाएगा उठाना। तो समझ रहे हैं, टहलना और छींकना जो है ना, ये आपका ऑप्शन टहलना और छींकना, ये दोनों जो है ना ये अकर्मक अकर्मक क्रियाएं हैं, तो इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा दो और तीन। अगला क्वेश्चन है, किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? सकर्मक क्रिया नहीं है। किसान फसल काट रहा है, काट रहा था, उसे पतंग उड़ा, बच्चे पतंग उड़ा रहे थे, पक्षी आकाश में उड़ रहे थे, मजदूर चाय पी रहे थे। देखिए इसमें देखिए तो आ, किसान क्या काट रहा है? तो फसल काट रहा है। आ, बच्चे क्या उड़ा रहे हैं? तो पतंग उड़ा रहे हैं। तो मजदूर क्या पी रहा है? तो चाय पी रहा है। इसमें मतलब क्या का आंसर आ रहा है? बाकी इसमें देखिए पक्षी आकाश में उड़ रही है, तो ये सही आंसर हो जाएगा आपका, ये सकर्मक क्रिया नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि आ, किस विकल्प में क्रिया में पूर्णता बोधक पक्ष का प्रयोग हुआ है? पूर्णता बोधक के मतलब कोई काम पूरी तरह से हो चुका है। अब बरसात रुक गई है। अध्यापक छात्रों को अनुशासन सिखाते हैं कि किसान बहुत परिश्रम करता है, वह राष्ट्रपति भक्ति पूर्ण गीत लिखता है। तो अब बरसात रुक गई है, मतलब यानी बोल रही है कि अब बरसात रुक गई है, यानी ये काम हो चुका है, बरसात रुक गई है पूरी तरह से, पूर्णता बोधक पक्षी है, सही आंसर हो जाएगा बरसात रुक गई है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा उत्तर अवयव के भेद से असंगत है? यानी अवयव के जो भेद होते हैं ना, अवयव अवयव के कितने भेद होते हैं? तो चार प्रकार के अवयव होते हैं, जैसे क्रिया विशेषण हो गया आपका, संबंध बोधक हो गया, उसके बाद जाके समुच्चय बोधक भी होता है। आ, ये विसर्ग नहीं होता, विसर्ग बोधक कोई अवयव नहीं होता, बल्कि विस्मयादि बोधक होता है। इसके जगह अगर विस्मयादि बोधक होता तो वो सही होता है, तो इसलिए ये सही है आंसर हो जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि विसर्ग बोधक अवयव नहीं होता ये, उसके जगह विस्मयादि बोधक अवयव होता है। तो चार प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न निम्नांकित में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण नहीं है? क्रिया विशेषण नहीं है। तो तथा जो है ना, तथा ये क्रिया विशेषण नहीं है। आपको पता होगा कि तथा जो है वो क्रिया विशेषण नहीं है, बल्कि ये कौन सा विशेष कौन सा आ, है? तो ये समुच्चय बोधक अवयव है, यानी शब्दों को जोड़ने वाला समुच्चय बोधक अवयव है। तो सही जवाब हो जाएगा तथा। अगला क्वेश्चन है, किस वाक्य में स्थानवाचक क्रिया विशेषण है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण तो आप यहाँ बैठिए, वो धीरे धीरे चला अभी आया। गुरुजी बहुत कम बोलते हैं, आप यहाँ बैठिए, मतलब स्थानवाचक, स्थान का अति दे रहा है कि आप यहाँ बैठिए, तो सही जवाब हो जाएगा आपका ये स्थानवाचक क्रिया है। अगला क्वेश्चन है कि वह खा रहा था, मैं खा रहा था, कौन सा काल है? वह खा रहा था, मैं खा रहा था, यानी मतलब खा ही रहा था, भूत में तो है, था थी लगा हुआ है तो भूत में होगा, लेकिन वो अभी खा ही रहा था और खा रहा है, अभी भी खा ही रहा, तो अपूर्ण भूत हो जाएगा, तो सही जवाब हो जाएगा अपूर्ण भूत। अगला क्वेश्चन है कि राम की चाय गाय, सॉरी राम की गाय चरती है वाक्य में कौन सा कारक है? तो राम की गाय चरती है, तो इसमें देखिएगा ना, राम की गाय चरती है तो ये संबंध कारक हो जाएगा, क्योंकि संबंध कारक का क्या चिन्ह होता है इसमें, गाय, राम की गाय, संबंध बता रहा है ना कि राम की गाय, तो सही जवाब हो जाएगा संबंधवाचक। इसका पहचानने का होता है काके की, रारे री, नाने नी, ये इस, इसका जो है पहचानने का एक तरीका हो गया जिसमें संबंध बचता है तो उसको संबंधवाचक कहते हैं। सही जवाब ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं में कौन सा कारक है? तो वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं यानी यहाँ जुदाई यानी अलगाव का बोध है, तो अलगाव वाले को अपादान कहते हैं, आप लोग को पता ही होगा, पता ही होगा, जैसे वृक्षों से पत्ता झड़ता है, इस तरह से इसमें अपादान कारक है क्योंकि यहाँ अलगाव का बोध हो रहा है। अगला क्वेश्चन है कि बर्तनी की दृष्टि से शुद्धतम शब्द कौन सा है, यानी आ, कौन सा वर्ड जो है सही लिखा हुआ है। तो यहाँ देखिएगा ना, तिथि गलत लिखी हुई है, क्योंकि तिथि जब आप लिखिएगा तो तिथि ऐसे होती है, इसमें हर्षिकर लिखती है ती में और दीर्घिकर नहीं लगती, तो ये तिथि होती है। और सरोजनी भी गलत लिखा हुआ है, सरोजनी कैसी होती है, तो सरो इसमें भी लगती है तो सरोजनी होती है, तो ये सही जवाब होगा, तो ये भी गलत है। उसके बाद जाके परीक्षित, परीक्षित सही लिखा हुआ है, परीक्षित इसी तरह होता है। बाकी क्षुद्र देखिएगा ना, क्षुद्र में छा नहीं लगता, बल्कि अच्छे अच्छा लगता है, तो इसको क्षुद्र ऐसे लिखा जाता है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका परीक्षित, ये गलत है, सॉरी सही है, बाकी तीनों गलत था, जिसका कि हम लोग शुद्धम रूप भी देख लिए। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि शुद्धम रूप है परालौकिक, परालौकिक कैसे लिखाता है ना, तो परालौकिक जो है ना पारलौकिक होता है एक्चुअल में देखिएगा तो ये परलोक प्लस इक प्रत्यय से लग के बनता है, तो ये पारलौकिक होता है, तो सही जवाब हो जाएगा पारलौकिक ऐसे लिखाया जाता है, और ये परलोक प्लस इक प्रत्यय से बनता है, तो सही जवाब हो जाएगा पारलौकिक। उसकी सौंदर्यता अनुपम है, इस वाक्य का शुद्धम रूप है। उसकी सौंदर्यता, एक्चुअली ये गलत वर्ड इसलिए है कि क्योंकि सौंदर्यता में जो है ना, सुंदरता में ता लगता है, ता प्रत्यय, लेकिन सौंदर्य सौंदर्यता में नहीं लगता है, सौंदर्य का सौंदर्यता रह जाता है। इसका सही जवाब हो जाएगा उसका सौंदर्य अनुपम है, उसका सौंदर्य अनुपम है, ये इसका सही जो है वाक्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
राम की दृष्टि बड़ी पतली है, इस वाक्य का शुद्धतम रूप। तो राम की दृष्टि मोटी पतली नहीं कही जाती, मतलब दृष्टि के थी में कि उसकी दृष्टि इतनी मतलब सूक्ष्म अति है, बड़ी सूक्ष्म है, छोटी छोटी चीज़ों को भी देख लेती है। तो राम की दृष्टि जो है ना बड़ी सूक्ष्म है, ये होनी चाहिए। तो सही जवाब हो जाएगा राम की दृष्टि बड़ी सूक्ष्म है। अगली क्वेश्चन है कि अब एक मिनट मैं थोड़ा सा रीअरेंज कर लेता हूँ, डबल टैप हो जाने के बाद अचानक यही होती है थोड़ी सी। हाँ, तो अब तक राकेश छात्रावास पहुँच गया होगा, यानी अब तक राकेश छात्रावास पहुँच गया होगा, ऐसा इसमें जो है ना प्रोबेबिलिटी दिखाया जा रहा है कि पहुँच गया होगा। तो संदेह या संदेह ये कैसा हो जाएगा, तो ये आपका संदेहवाचक हो जाएगा, क्योंकि इसमें एक संदेह दिखाया जा, संभावनाएं व्यतीत किया जा रहा है कि पहुँच ही गया होगा। उसके बाद एक आगे का ऑप्शन आएगा तो उसके अकॉर्डिंग देख लेंगे। अगले क्वेश्चन है कि जिसका मुझे भय था वही हुआ वाक्य है। तो जिसका मुझे भय था वही हुआ, यानी एक वाक्य जो है ना वो दूसरे पे डिपेंडेंट हो रहा है, दूसरे दूसरे पे रिलेट कर रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, मिश्रित वाक्य बोला जाता है। जिसका मुझे डर था, जो डर था वही हुआ, मतलब एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, तो मिश्रित वाक्य हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से किस विकल्प में सभी वर्ण मूर्धन्य से है, मूर्धन्य से जो आप लोग उच्चारण स्थान वाला आई थिंक अच्छे से कर लिए होंगे, अन्यथा उससे रिलेटेड कोई ट्रिक थ्रू याद कीजिए या कैसे भी कर लीजिए, वो आपकी हिंदी के लिए इम्पोर्टेंट है टॉपिक। तो मूर्धन्य वर्ण से देखिए, मूर्ध मूर्धन्त से जो मूर्धन्य वर्ण यानी जो मूर्धा से जिसका उच्चारण होता है उसमें ट आता है, ट ठ ड ढ न और र स री आता है। तो आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है ना र ड और स ट ये तीनों आती है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। आपको जब से जब तक अच्छे से याद नहीं होगा तब तक आप ऑप्शन को नहीं छांट पाइएगा। ये इसलिए गलत है कि एफ नहीं, फा नहीं होता, ये इसलिए गलत है क्योंकि इसमें था नहीं होता, इसमें ये गलत है इसलिए गलत है क्योंकि इसमें झा नहीं होता, क्योंकि वो चच्छा वाला झ जो है ना तो वो दूसरे में आती है। अगला क्वेश्चन है जो कि आपका अब साइंस स्टार्ट हो गया जीके का। जीके में मतलब साइंस आर्ट्स और करेंट और आपका यूपी स्पेशल तीनों से क्वेश्चन है, तीनों चारों टॉपिक जो भी आते हैं, हिस्ट्री ज्योग्राफी जितने भी है वो एक तरह से जीके का जो भी जनरल कंपटीशन में पूछा जाता है वो तो उस तरह का क्वेश्चन लिया गया है जो कि अलग अलग एग्जाम में आया है। तो चलिए जीके का देखते हैं। ऑक्सीकरण के लिए कौन सा प्रक्रम सही है? हाइड्रोजन का जुड़ना, ये गलत है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन जुड़ता है। हाइड्रोजन का भले निकलना बोल सकते हैं लेकिन हाइड्रोजन का जुड़ना नहीं, गलत हो जाएगा। और इलेक्ट्रॉन का जुड़ना, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना नहीं होता, इलेक्ट्रॉन जुड़ता नहीं है, इलेक्ट्रॉन निकलती है बल्कि। ऑक्सीकरण संख्या की कमी, ऑक्सीकरण संख्या की कमी नहीं बल्कि ज़्यादा होती है। और विद्युत धनी तत्व का निकलना, तो ये होती है कि उस पर ऋणात्मक चिन्ह आ जाती है, तो विद्युत धनी तत्व का निकलना सही जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है जो कि आपका उनचालीस नंबर है कि नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा होती है? तो नाभिकीय रिएक्टर में जो है ना नाभिकीय ऊर्जा पाई जाती है। एक मिनट, नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय ऊर्जा पाई जाती है, तो सही जवाब होगा नाभिकीय ऊर्जा। और टोटल जो है ना आपका हिंदी और जीके का मिला के सत्तर क्वेश्चन पूछेंगे, जो कि आपका आपके एग्जाम का एक सौ पचास में फिफ्टी परसेंट यानी पचहत्तर क्वेश्चन जो है ना वो हिंदी और जीके का रहने वाला है। भारत का बिस्मार्क निम्न में से किसे कहा जाता है? तो भारत का बिस्मार्क जो है ना, भारत का बिस्मार्क का जो है संज्ञा है वो सरदार पटेल को दिया गया, क्योंकि आपको वर्ल्ड हिस्ट्री में याद होगा तो बिस्मार्क जो है ना जर्मनी का एकीकरण किया था। उसी तरह जो है ना इंडिया में आज़ादी के बाद सरदार पटेल ने जो है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो अलग अलग रियासतों को इकट्ठा करके एक अखंड, मतलब अखंड भारत नहीं, यूनिटी ऑफ भारत का जो अभी देख रहे हैं आप वर्तमान में, वो कई सारे रियासतों में बटा हुआ था, तो उसको इकट्ठा करने का काम किया। तो इसलिए इनको ये संज्ञा दी गई कि जैसे जर्मनी में बिस्मार्क ने किया था, उसी तरह इंडिया में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने वो रोल निभाया, तो इसलिए इनकी कंपेयर की जाती है कि भारत का बिस्मार्क सरदार वल्लभ भाई पटेल है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से प्रेसिडेंसी शहर अंग्रेजों द्वारा अंग्रेजों भारत में स्थापित किए थे? अंग्रेजों के टाइम में जो है ना, ऐसे तो पूरा भारत पे उनका राज था, बट जिन पे वो सीधे शासन करते थे ना उसको प्रेसिडेंसी शहर कहा जाता था। और उस समय वो तीन थे प्रेसिडेंसी शहर जो थे उसमें अंग्रेजों के टाइम में तीन थे जहाँ वो डायरेक्ट शासन करते थे। डायरेक्ट यानी जैसे अभी देखते हैं ना राज्य होता है, अभी अट्ठाईस राज्य है, उसके बाद आठ आठ केंद्र शासित प्रदेश है, तो केंद्र शासित प्रदेश पे कहीं ना कहीं केंद्र का डायरेक्ट नियंत्रण है। कहने का मतलब डायरेक्ट तो नहीं है लेकिन डायरेक्ट नियंत्रण है। तो उसी तरह अंग्रेजों के टाइम में भी होता था, प्रेसिडेंसी पर उनका डायरेक्ट नियंत्रण होता था। तो वो कौन कौन से जगह थे? तो वो उसमें आपके मुंबई, बंगाल, मद्रास, ये तीन जगह आते थे। मद्रास, बम्बई, बंगाल और मद्रास, ये तीनों जो प्रेसिडेंसी कहलाते थे क्योंकि वहाँ अंग्रेजों का डायरेक्ट शासन था। अगला क्वेश्चन, हुआ द्वीप जिस पर चार्ल्स डार्विन ने फिंचेस पर जैव विकास के संदर्भ में अध्ययन किया था। आ, ये चार्ल्स डार्विन जो है ना, ये ब्रिटेन का आई थिंक वैज्ञानिक है, जो कि जीवों के जीवन के विकास से रिलेटेड ये रिसर्च करती है। तो ये काफ़ी कुछ टाइम पहले ये न्यूज़ में चर्चा में थी, अलग एग्जाम में, दूसरे एग्जाम में पूछा भी गया। तो वो किस द्वीप पे जाके रिसर्च किया था, हाल फिलहाल में उनका रिसर्च है तो जब काफ़ी चर्चा में रहा था, तो वो रिसर्च पूछ रहा है कि किस द्वीप पे जाके किया था, तो वो गालापेगोस द्वीप पे जाके जो है ना वो किया था फिंचीज पर। तो ये था ये कि गालापेगोस द्वीप पे जाके इन्होंने ये रिसर्च किया था। अगला क्वेश्चन है कि हड्डी और पेशी को जोड़ता है, तो हड्डी और पेशी को कौन जोड़ता है? तो कंडरा द्वारा जोड़ता है, तो सही जवाब होगा कंडरा। अगला क्वेश्चन है कि मानव खोपड़ी में मध्य कान के अलावा कुल हड्डियाँ होती है, तो मानव खोपड़ी में कुल हड्डियाँ कितनी होती है? तो बाईस होती है, तो सही जवाब होगा आपका बाईस। अगला क्वेश्चन है कि एक मिनट एक मिनट, बिना पेन का थोड़ा सा भी टच स्क्रीन होती है ना तो बिगड़ जाता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नमो शेतकरी महासम्मान योजना शुरू की? तो ये जो है ना, इसे आई थिंक ये करंट थोड़ी पुरानी हो गई है, बट आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि नमो शेतकरी जो महासम्मान योजना, ये जब कुछ टाइम पहले महाराष्ट्र में बीजेपी की सरकार बनी, एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बने, तो उन्होंने एक नई योजना लाई थी जिसके तहत कि एक करोड़ किसानों को जो है ना साल में छः हज़ार रुपये आई थिंक सालाना देने की बात कही गई थी। तो वो योजना जो है महाराष्ट्र सरकार द्वारा एकनाथ शिंदे जब बीजेपी की बनी थी तो वो लाया था कुछ ही टाइम पहले। अगला क्वेश्चन है कि किस रेलवे जोन ने शहीदों के नाम पर ट्रेनों के इंजन का नामकरण किया? हाँ, ये भी क्वेश्चन अच्छा कि आ, जो आपका ये उत्तर रेलवे आई थिंक पड़ती है, एक मिनट, उत्तर रेलवे, जैसे कि जानते होंगे कि अलग अलग जोन में रेलवे का पूरा बटा हुआ है, तो उत्तर रेलवे जोन जो है ना वो ये निर्णय लिया कि वो अपने ट्रेन इंजन का जो नाम है ना वो शहीद लोग जो होंगे उनके नाम पे रखा जाएगा। जैसे देखिएगा ना, एक ट्रेन का नाम जो है ना वो मेजर संदीप उन्नीकृष्णन के नाम पे रखा है, क्योंकि वो जो है ना छब्बीस ग्यारह मुंबई जो हमला हुआ था उसमें वो शहीद हो गए थे, तो उन शहीदों के नाम पे जो है एक ट्रेन का नाम रख दिया। तो उसी तरह इन्होंने किया कि जो भी ट्रेन का इंजन होगा वो शहीदों के नाम पे होगा। तो ये उत्तर रेलवे ने ये कदम उठाया है। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो बुद्ध से रिलेटेड कल के भी सेट में था आई थिंक। तो बुद्ध पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो ये सारनाथ में दिया था पहला उपदेश। और बोध गया में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, लुम्बिनी में उनका जन्म हुआ था और कुशीनगर में उनका उनकी मृत्यु हुई थी, कुशीनगर में उनकी मृत्यु हुई थी और बोध गया में उनका जन्म हुआ था। तो ये हो गया आपका, तो सारनाथ में उन्होंने पहला उपदेश दिया था। अगला क्वेश्चन है कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो वो आपका आत्माराम पांडुरंग, याद रखिएगा ये सब क्वेश्चन, आत्माराम पांडुरंग हिस्ट्री का क्वेश्चन है जो कि अलग अलग पीसीएस में भी पूछा जाता है अक्सर, आपके यूपी पीसीएस में भी आई थिंक आया हुआ है। एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा मैं रीअरेंज कर लेता हूँ। हाँ अब सही है। अगला क्वेश्चन उनचालीस नंबर है कि महिलाओं के मताधिकार से संबंधित सफ्रागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया? तो सफ्रागेट्स मूवमेंट जो है ना ये महिलाओं के वोटिंग अधिकार से था। आप लोग को पता होगा कि कुछ टाइम पहले, आज नहीं अब तो बहुत दो तीन साल पहले, दो तीन सौ साल पहले की बात है कि महिलाओं को वोट का अधिकार नहीं था वोटिंग का। तो इससे रिलेटेड जो है ना सफ्रागेट्स मूवमेंट ब्रिटेन में, वो भारत की ही बात नहीं है, पूरी दुनिया में कहीं भी महिलाओं को वोट करने का अधिकार नहीं था। तो ब्रिटेन में जो है ना ये सफ्रागेट्स मूवमेंट चलाया गया था, जिसके बाद कि कई देशों में धीरे धीरे जो है मताधिकार का महिलाओं को भी अधिकार मिलने लगा था। तो ये ब्रिटेन ग्रेट ब्रिटेन में, मतलब ब्रिटेन में ये सफ्रागेट्स मूवमेंट हुआ था। काफ़ी फेमस मूवमेंट है, आपको ये स्थान याद रखना कि कहाँ से स्टार्ट हुई थी, तो ब्रिटेन में हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो आप लोग को पता होगा कि संविधान सभा के अध्यक्ष जो है, ये सब क्वेश्चन जो है ना आप देख रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अलग अलग आपके पीसीएस से लेके रेलवे, अलग अलग पुलिस का जो एग्जाम होता है स्टेट पुलिस का, उस सब में आता है इस तरह का क्वेश्चन, हिस्ट्री का है। तो वही सब आपसे आपको प्रैक्टिस के लिए दिया जा रहा है, तो आप लोग बेझिझक अच्छे से इसको कीजिए। अध्यक्ष पूछा जा रहा है तो अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाए गए थे। ध्यान रखिएगा कि अस्थायी अध्यक्ष जो है वो थोड़े टाइम, एक दिन के लिए, वो आपका सम्मान के लिए सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था। और आपका एक ये भी पूछता है कि उपाध्यक्ष कौन थे, तो एच सी मुखर्जी। कल के सेट में आई थिंक ये क्वेश्चन भी था कि उपाध्यक्ष कौन, तो एच सी मुखर्जी। अगला क्वेश्चन है कि संविधान में समवर्ती सूची का प्रावधान किस देश से लिया गया? तो समवर्ती सूची का आप प्रावधान पूछा। जैसे कि आपको पता होगा कि हमारे देश में संविधान में जो है, हमारे देश के संविधान में आ, मतलब अलग अलग देशों के संविधान से जो भी चीज़ें अच्छा लगा उन्हें अडॉप्ट किया गया। तो समवर्ती सूची का जो प्रावधान है ना, ये आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया। तो ये वाला सोर्स वाला याद कर लीजिएगा कि कौन से देश से क्या लिया गया। अगला क्वेश्चन है कि जैसे प्रस्तावना का भाषा जो है ना, वो भी आपका ऑस्ट्रेलिया से ही लिया गया था। भारत की विदेश नीति आधारित है, तो भारत की जो विदेश नीति है ना, वो गुट निरपेक्षता की नीति पर आधारित है। गुट निरपेक्षता की नीति यानी वो जैसे आपको पता होगा कि कुछ टाइम पहले भी यही हुआ था कि दो गुट बन गया था पूरे वर्ल्ड में, एक अमेरिका के साइड और एक रूस के साइड, तो दो गुट बन गया था। लेकिन इंडिया ने दोनों गुट में से किसी को प्रॉपर सपोर्ट नहीं, पूरी तरीके से सपोर्ट नहीं किया, वो न्यूट्रल रहना पसंद किया, यानी निरपेक्ष होता है ना, निरपेक्ष रहना का, तो वो गुट निरपेक्षता की नीति यही कहलाती है, यानी किसी पक्ष को नहीं सपोर्ट, किसी फुल्ली एक पक्ष को सपोर्ट ना करते हुए न्यूट्रल रहने का, तो वो गुट निरपेक्षता की नीति कहलाती है और इंडिया इसी पे चल रही है, इसी नीति पे काम करती है। अगला क्वेश्चन है कि ऊपरी वायुमंडल निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो नाइट्रोजन गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो सही जवाब ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी प्राकृतिक गैस पाइपलाइन एशिया में नहीं है? ये आपको आई थिंक एशिया में जो पाइपलाइन नहीं है, पाइपलाइन कई सारी गुजरी हुई है, तो रूबी पाइपलाइन जो है ना ये एशिया में नहीं है, आ, बल्कि ये आपका जो है ना रूबी, ये आई थिंक आपका संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में पड़ती है। ये पाइपलाइन जो है यूएसए की पाइपलाइन है, बाकी सब देखिएगा तो एशिया में ही है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें से कर्क रेखा नहीं गुजरती? आप लोग को पता होगा कि आई थिंक आठ राज्यों से गुजरती है इंडिया के, और आपको वो अच्छे से जुबान पे याद होनी चाहिए कौन कौन से स्टेट उसमें है और कौन नहीं है। जब आप कौन है वो रखिएगा तो आप ऑप्शन से छांट लीजिएगा कौन नहीं है। तो इसमें राजस्थान आता है, त्रिपुरा में भी गुजरती है, मिजोरम, उत्तर प्रदेश से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, तो सही जवाब हो जाएगा उत्तर प्रदेश। इसको याद कर लीजिएगा उस आठ स्टेट को। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राज्य सीमा में हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो हिमालय का सर्वोच्च शिखर तो माउंट एवरेस्ट है, नो डाउट।
बट जो है ना इंडिया में वो तो नेपाल में पड़ जाती है। इंडिया में कौन सा है? तो वो कंचनजंगा, जो कि सिक्किम राज्य में पड़ती है। तो कंचनजंगा वो भारतीय सीमा में एक तरह से है। अगला क्वेश्चन है कि राजकोषीय घाटे को कैसे परिभाषित किया जाता है? तो राजकोषीय घाटा क्या होता है कि जब आप कुल जो व्यय खर्च करते हैं वो कुल प्राप्ति से जब ज़्यादा हो जाती है तो उसी को राजकोषीय घाटा कहते हैं। तो कुल प्राप्तियाँ से जब कुल व्यय घटाए, मतलब कुल प्राप्तियाँ, कुल व्यय से जब कुल प्राप्तियाँ घटाई जाती है तो वो राजस्व घाटा निकलता है। तो राजस्व घाटा तो कुल व्यय माइनस कुल प्राप्तियाँ जो होती है वो सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि वह गुण जिस कारण कोई पदार्थ वायुमंडल की नमी सोख लेता है उसको क्या करते हैं? तो उसको प्रस्वेदन कहते हैं। उस प्रोसेस को प्रस्वेदन वो कहलाता है, नमी सोख लेता है। बाकी तो निर्जलीकरण डिहाइड्रेशन होती है और निरात ये निथारना, निथारना क्या होती है ना, दो चीज़ों का जब दो मिश्रित चीज़ों को अलग अलग करना होता है। अगला क्वेश्चन है कि पादप कोशिका में निम्नलिखित में से किसमें विभाजन की क्षमता होती है? तो पादप कोशिका में जो है ना ये विभाजयोतक, विभाजयोतक विभाजित हो जाती है, विभाजयोतक कहलाती है। और विभाजयोतक भी तीन प्रकार की होती है। विभाजयोतक भी तीन प्रकार की होती है, जैसे सिर्फ विभाजयोतक हो गया, पार्श्व विभाजयोतक हो गया, उसके बाद अंतर्देशी विभाजयोतक हो गया। तो वो शीर्ष उसी का एक प्रकार है, तो शीर्ष अस्थ विभाजयोतक। आपको ये देख के ऑप्शन लगा देना, आंसर टिक कर देना। अगला क्वेश्चन है कि शरीर में ध्वनि यंत्र को और किस और क्या कहा जाता है? तो शरीर में जो ध्वनि यंत्र है उसको और क्या कहते हैं? तो उसको लॉरिंग्स भी कहा जाता है। सही जवाब हो जाएगा लॉरिंग्स, लॉरिंग्स यानी स्वर तंत्र जो होता है उसको लॉरिंग्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बौद्ध साहित्य लिखा गया, तो बौद्ध साहित्य जो है ना ये किस भाषा में लिखा गया? ये पाली भाषा में लिखा गया था। और यही रीज़न था कि बौद्ध धर्म जो है जैन से, ये भी रीज़न था, यही पूरी तरीके से नहीं, रीज़न तो कई सारे हो मतलब था, लेकिन ये भी एक रीज़न था कि जैन धर्म ने ना वो प्राकृतिक भाषा को अपनाया था और वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेट होती है पाली भाषा के अकॉर्डिंग, मतलब कंपेयर। तो पाली भाषा थोड़ा आसान भाषा था, इसलिए बौद्ध धर्म का थोड़ा प्रचार प्रसार जैन धर्म से ज़्यादा हो पाया, तो ये पाली भाषा में लिखा गया। अगला क्वेश्चन है बासठ नंबर, किस वर्ष उत्तर प्रदेश सरकार ने एक जल एक उत्पाद योजना शुरू की? हाँ तो दोस्तों ये आपके UP पुलिस, UP पुलिस के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, बाकी ये यूपी सरकार की अच्छी मतलब इम्पोर्टेंट योजना, ये आपका के एग्जाम में पूछ सकता है, आपका प्रीवियस ईयर में भी पूछा। तो ये कब स्टार्ट की गई थी? तो ये आपका 2018 में, जब यूपी की, यूपी राज्य की स्थापना दिवस आती है ना, यूपी राज्य की स्थापना दिवस कब आती है? आई थिंक आप लोगों को पता होगा। तो वो चौबीस जनवरी को आती है। चौबीस जनवरी दो हज़ार अठारह को जो है ना उसी के शुभ अवसर पर एक राज्य एक उत्पाद योजना शुरू किया था। और इसमें कौन से ज़िले में कौन से उत्पाद, जैसे कि आगरा देखिएगा ना, चमड़ा उत्पाद के लिए स्पेशलिस्ट बना दिया गया, तो इस तरह से याद रखिएगा। अगला पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो योगी आदित्यनाथ आदित्यनाथ तो अभी हैं। उसके बाद सुचेता कृपलानी, ये आ, पहली महिला मुख्यमंत्री थी, याद रखिएगा कि ये पहली महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी। और गोविंद वल्लभ पंत जो कि आपके पहले मुख्यमंत्री थे। उसके बाद तेज बहादुर साहब, ये तो क्रांतिकारी पीरियड के, तो ये रहा। आगे देखते हैं, टोटल पचहत्तर हैं दोनों मिला के, तो आप लोग घबराइएगा ना, अच्छे से करते चलिए। जिसका आंसर पता हो आप लोग कोशिश कीजिए साथ साथ देने का, अन्यथा आप लोग देखते तो जाहिर हैं और ध्यान में रखिएगा तो आपको चीज़ें याद रह जाएगी। आप इसको लेके घबराइए मत, सिर्फ सुन भी रहेंगे तो आपको बेनिफिट होगा इससे। उत्तर प्रदेश के कितने शहरों में कमिश्नरेट प्रणाली लागू किया? तो कमिश्नरेट प्रणाली जो है ना आपका अभी फ़िलहाल सात शहरों में लागू किया गया, तो ये सही जवाब हो जाएगा सात शहरों में। अगला क्वेश्चन है कि एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत मथुरा में किसका उत्पाद होता है? हाँ देखिए पूछ दिया ना, मथुरा में किस का होता है, तो मथुरा में जो है ना आपका सैनिटरी फिटिंग, आप कुछ कुछ राज्य कुछ कुछ जिला का जो वो याद रख लीजिएगा, जैसे सैनिटरी फिटिंग ये मथुरा का है। आज चमड़ा उद्योग किसका है? तो चमड़ा उद्योग जो है ना आपका आगरा का है। और उसके बाद कांच उद्योग किसका है? तो फिरोजाबाद का है। और फिर तारकोसी किसका है? तो वो मैनपुरी का है। टोटल पचहत्तर जिले हैं ना। सैनिटरी फिटिंग जो है ये हो जाएगा मथुरा, ये मथुरा का पूछा ना, मथुरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश का कजरी लोकप्रिय की उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो उत्तर प्रदेश की जो कजरी लोकगीत है ये कहाँ से हुई? तो ये मिर्ज़ापुर में, मिर्ज़ापुर की एरिया से जो है क्षेत्र से फेमस ये लोकगीत लोकगीत है, तो मिर्ज़ापुर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की प्रतिवर्ष गांधी जयंती कब मनाया जाता है? तो आप लोग को पता होगा दो अक्टूबर को प्रत्येक साल जो है गांधी जी का जयंती मनाया जाता है। और गांधी जी का जन्म कब हुआ था? नाइनटीन सिक्सटी नाइन यानी अठारह सौ उनहत्तर में। और इसी दिन जो है एक और प्रधानमंत्री का लाल बहादुर शास्त्री का भी उन्हीं दिन जन्म मनाया जाता है, जन्म जयंती बोल सकते हैं आप उसको। तो दोनों का एक ही दिन होता है। और इस पर और एक दो दिवस है दो अक्टूबर को, जैसे विश्व पर्यावरण दिवस है, विश्व प्रकृति दिवस है, तो वो सब आप लोग कैलेंडर वाले में याद कर लीजिएगा। जैसे अगला क्वेश्चन है कि किसने विश्व कप में सर्वाधिक शतकों का रिकॉर्ड तोड़ इतिहास रचा? तो ये जो है ना विश्व कप में जो है ना वर्ल्ड कप में ये रोहित शर्मा सबसे मतलब सबसे ज़्यादा शतक मारने वाले हैं और ये सात शतक शायद लगाए हैं। और सचिन तेंदुलकर भी का भी छः ही शतक है, लेकिन इनका सात शतक है। और याद रखिएगा कि सबसे कम गेंदों में जो है ना शतक बनाने का भी इतिहास इन्होंने बनाया था तिरसठ गेंद में। अगर आप लोग मैच देखते होंगे तो ये क्वेश्चन आप लोग के लिए एक मतलब प्रसाद है जो कि फ्री में मिलने वाला है। तिरसठ गेंद में जो है वो बनाया था शतक शतक। अगला क्वेश्चन है कि किसने भारत को वर्ल्ड फ्लू मुक्त घोषित किया? तो भारत को जो है ना वर्ल्ड फ्लू मुक्त घोषित किया गया, वो किसके द्वारा किया गया? तो वो W A W O A H, इसको क्या कहा जाता है हिंदी में? I think world organisation animal health होता है, जिसको कि हिंदी में जो है ना आपका विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन कहते हैं। इसके द्वारा जो है ना इंडिया को वर्ल्ड फ्लू मुक्त घोषित किया गया। तो सही जवाब हो जाएगा W A H, W A W O H. थोड़ा सा अगला क्वेश्चन है कि क्यूब क्यूब सेट उपग्रह S S A M U set का संबंध भारत के किस विश्वविद्यालय से है? कौन सा विश्वविद्यालय S S A M U set launch करेगा? तो ये जो है ना ये उपग्रह ये आपका अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय जो है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, इसके द्वारा इस पे काम किया जा रहा है कि इसको लॉन्च किया जाएगा। तो ये कहाँ पे है? ये सैटेलाइट जो है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत ने मेवेल वैक्सीन जारी किया है, इसका संबंध किस रोग से है? तो मेमेल मेवेल जो वैक्सीन है ये खसरा और रूबेल इन दोनों बीमारी से लड़ने वाली है। तो सही जवाब हो जाएगा खसरा और रूबेल से। अगला क्वेश्चन है कि किस कंपनी ने भारत की पहली सैटेलाइट आधारित गीगाबिट ब्रांड बेड सेवा शुरू की गई? तो सैटेलाइट आधारित जो है ना गीगाबिट ब्रांड सेवा जो है नेटवर्क के क्षेत्र में ये अभी रिलायंस जियो ने स्टार्ट कर दिया। तो सही जवाब हो जाएगा रिलायंस जियो। अगला क्वेश्चन है कि किस देश के साथ भारत का सूर्य किरण अभ्यास हुआ? तो सूर्य किरण अभ्यास जो होता है आर ये आर्मी आर्मी का होता है, आर्मी का परीक्षण होता है। तो ये अभी नेपाल के साथ किया गया था, जो कि आपका कहाँ हुआ था? इंडिया में ही हुआ था, इससे पहले वाला नेपाल में था। तो ये नेपाल के साथ सूर्य किरण अभ्यास हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि आ, किस केंद्र शासित प्रदेश संबंधी आरक्षण विधेयक एवं पुनर्गठन संशोधन विधेयक दो हज़ार तेईस पारित हुआ? तो ये किस केंद्र शासित प्रदेश के लिए जो हाल ही फिलहाल में वो जम्मू कश्मीर के लिए जो आरक्षण विधेयक और पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार तेईस पारित किया गया। अगला क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री किसे बनाया गया? हाँ, तो ये भी अभी हाल फिलहाल में चुनाव हुए थे ना कुछ दिन पहले, दो तीन मंथ आई थिंक हो रही होगी। तो छत्तीसगढ़ में बीजेपी की सरकार बनी और पहली आदिवासी मुख्यमंत्री, मतलब आदिवासी मुख्यमंत्री बनाया गया। तो इसलिए पूछा जा रहा है कि उसका नाम क्या है। तो ये था आज, आज का पचहत्तर क्वेश्चन। आप लोग को क्लास कैसी लगी आप लोग फीडबैक दीजिएगा, और उसके बाद जो भी डाउट होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कोशिश करेंगे उनका आपको पूरा सेटिस्फाई करने का। तो इसका तो लास्ट का सही आंसर हो जाएगा आपका कौन है? तो वो विष्णुदेव, विष्णुदेव साय। तो सही जवाब हो जाएगा विष्णुदेव साय। तो चलिए बाकी पिछले का सेट, इससे पहले का दो सेट कर लिए हैं तो अच्छी बात है। नेक्स्ट तो मैं फिर वही कहूँगा कि टाइम मिलता है तो आप लोग उसको भी कर लीजिएगा, और फिर कल देखते हैं आगे का। तो तब तक के लिए बाय।